गुड मॉर्निंग चिल्टर्ण जैसे कि हमने इंडियन सिस्टम किया था उसके लिए हम करते थे तो इंडियन सिस्टम लिखने के लिए हमने जो सिस्टम यूज किया था उसके लिए पहले हमारा आया था once का period फिर आये था हमारा thousand का period उसमें आये थे two digit two digit आगे है लैक उसके लिए भी आये थे two digit फिर करोड उसके लिए भी आये थे two digit आज हम करेंगे इंटरनेशनल सिस्टम इंटरनेशनल सिस्टम के लिए भी मैंने चार्ट बनाया हुआ है जिस तरह से हमने पहले पढ़ा था इंडियन सिस्टम के बारे में पर ये उससे थोड़ा सा अलग है तो बैसे ही period, place और number तो ये हमारा ये period तो first था, first है हमारा once का period, फिर thousand का, फिर million का पर हमने जो इंडियन सिस्टम पढ़ा था, उसमें था पहले once, फिर था thousand, फिर lakh, फिर croats पर यहाँ पर जो इंडियन, जो इंटरनेशनल सिस्टम है, उसमें once, thousands और millions तो once के place में, जो इंडियन सिस्टम था, उसमें भी three, जो three digits थे पहले once, tens, hundred, इंटरनेशनल में भी बैसे ही, once, tens, hundred पर आगे जो हमारा thousands का है, इंडियन सिस्टम में तो आते हैं सिर्फ two digits, यहाँ पे हमारे हैं, three digits next three, one thousand, ten thousand and hundred thousand, आगे million के place में भी next three digits, one million, ten millions and hundred millions तो इसी तरह हमारा यह चार्ट है, जो once का place है हमारा, यह देखो यहाँ से, once, tens, hundred, one thousand, ten thousand, million यह हमारे आए, three digits next के, आगे million के लिए भी, three digits, one million, ten million, hundred millions तो यह हमारे number आए, once, जो smallest number है, one digit, one, फिर smallest two digits, one और two, बन जीरो, बन गे हमारा, ten तो यह हमारा one आए, tens के place में, और ones के place में, zero, इसी तरह hundred, hundred के place में, one और आगे tens के place में, zero, ones के place में, zero, अब आगे, one thousand, one thousand आपको पता कैसे लिखते हैं, one और three, zero अब आगे हमारा ten thousand, तो one और यह, यह ten और आगे three, zero, यह बन गे हमारा ten thousand, आगे हैं हमारा hundred thousand, hundred thousand मतलब, यह हमारा हो गया hundred thousand, तो one, two, three, यह hundred के place, ones के place में, zero, यह one hundred वाले place की zero, ten hundred के, ten thousand के place की zero, और यह hundred thousand में, one, ऐसे ही million, ten million, और hundred million, तो हमारा जो system बनेगा, जैसे हमारा इंडियन सिस्टम है, इसमें तो आता है हमारा once, tens, hundred, फिर कोमा, thousand, ten thousand, फिर कोमा, लेग, ten लेग, फिर कोमा, करोड, ten करोड पर, जो हमारा इंटरनेशनल सिस्टम है, इंटरनेशनल सिस्टम में, उसमें आएगा हमारा once, tens, hundred, फिर कोमा, one thousand, ten thousand, hundred, फिर next, कोमा, one million, ten million, hundred million, इसके इस चार्ड को आप ध्यान से समझ लेना, हम इसके questions कल में आपको बताऊंगी, thank you,